तो गाइज इस video में मैं करने वाला हूं बात आज की हुई मंडे नाइट रॉ यानी कि द नाइट आफ्टर रेसलमेनिया की। क्या इस शो में मुझे अच्छा लगा और क्या इसमें मुझे बुरा लगा, अगर आप ये जानना चाहते हैं इस video को एंड तक जरूर देखें, लाइक करना ना भूलें और सब्सक्राइब भी जरूर करें। तो गाइज मैं हूं आयुष और आप देख रहे हैं Wrestle India. और ये जो मंडे नाइट रॉ का शो हमें देखने को मिला रेसलमेनिया के बाद, जैसा कि मैंने आपको अपनी कल की सरप्राइजेस वाली video में कहा था कि ये जो शो होता है यूजुअली काफ़ी अच्छा होता है और इस बार फिर से हमें जो क्राउड था वो काफ़ी ज़्यादा एंटरटेनिंग देखने को मिला, काफ़ी अनोखी चैंट्स हमें सुनने को मिली और कई सारे ऐसे रिटर्न्स भी हमें देखने को मिले जो शायद अनएक्सपेक्टेड थे। तो पहले बात करते हैं गुड पॉइंट्स की, क्योंकि मैं ये नहीं कहना चाहता कि ये शो बिल्कुल ही बेकार था। जो बैड पॉइंट्स हैं उसके पीछे मैं आपको पूरा रीज़न दूंगा कि आखिर मुझे वो बैड क्यों लगे। तो अब सबसे पहली चीज़ जो मुझे काफ़ी अच्छी लगी इस शो पे वो थी इसकी स्टार्टिंग सेगमेंट, जहाँ पे पहले सेथ रॉलिंस आके बात करते हैं कि किस तरीके से उन्होंने ब्रॉक लेसनर को रेसलमेनिया में हराया। उसके बाद कोफी किंगस्टन आके उनको ज्वाइन करते हैं और इस सेगमेंट में क्राउड इतना ज़्यादा हैवी था, इतना ज़्यादा लाउड था कि इसको बिल्कुल चार चांद लगा दिए इस सेगमेंट में क्राउड ने। और उसके बाद ये सेगमेंट एंड इस तरीके से होते हैं कि कोफी किंगस्टन चैलेंज करते हैं सेथ रॉलिंस को और वो ये कहते हैं कि आज रॉ के मेन इवेंट में हम एक मैच लड़ेंगे जो कि होगा एक विनर टेक्स ऑल मैच, जहां पे अगर कोई भी सुपरस्टार जीतता है तो उसके पास दोनों ही WWE और यूनिवर्सल चैंपियनशिप्स आ जाएंगी। तो इसको देख के और इस चीज़ को सुनने के बाद क्राउड और भी ज़्यादा एक्साइटेड हो गया था, क्योंकि जो मेन इवेंट होने वाला था वो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग था। अगला अच्छा पॉइंट गाइस जो कि मुझे लगता है सबको ही बहुत ज़्यादा पसंद आया वो था अंडरटेकर का रिटर्न। ये बिल्कुल अनएक्सपेक्टेड था क्योंकि कोई भी रूमर्स ऐसे नहीं थे कि अंडरटेकर इस शो पे अपीयर होने वाले हैं। तो वो एक बार इलायस को इंटरप्ट करते हैं, हम सारे सोच रहे थे ऐसा रेसलमेनिया में होगा, लेकिन WWE ने इस चीज़ को बचा के रखा था मंडे नाइट रॉ के लिए। वो बाहर आते हैं और जैसे ही इलायस कहते हैं the one who will interrupt me now will be a dead man, वैसे ही अंडरटेकर बाहर आ जाते हैं, उनको टोम स्टोन पाइल ड्राइवर और चोक स्लैम दे देते हैं। और गाइज इसके पीछे जो बेसिक रीजन है वो अभी तक तो यही समझ आ रहा है कि जो सऊदी अरेबिया में शो होने वाला है वहां पे अंडरटेकर और इलायस के बीच में हमें मैच देखने को मिलेगा। अगली अच्छी चीज जो हमें देखने को मिली वो था लार्स सलिवन का WWE का डेब्यू। अब काफी समय से रूमर्स आ रहे थे कि ये आने वाले हैं आने वाले हैं, इनका मैच जॉन सीना के साथ होगा, लेकिन अब फाइनली वो मोमेंट आ गया कि लार्स सलिवन मेन रोस्टर में आ चुके हैं। इन्होंने अपना डेब्यू करा जब कर्ट एंगल को इन्होंने आकर अटैक करा। तो जिस तरीके से इनका डेब्यू है वो काफी इंटरेस्टिंग है, लेकिन अभी तक ऐसी कोई भी चीज हमें पता नहीं लगी है जिससे हम बता पाए कि आखिर इनका पहला मैच या फिर पहली फ्यूड किसके साथ होगी। और फाइनली जो मेरा गुड पॉइंट है गाइस वो यहाँ पर यह है कि जो ब्रे वायट है उनका रिटर्न WWE टीज कर रही है। एक अजीब सी सेगमेंट हमें देखने को मिली थी रॉ में, कुछ पचास सेकंड की सेगमेंट थी, इसमें एक बॉक्स में से अजीब सा एक ड्रैगन टाइप कुछ निकलता है और वो हंसने की आवाज़ आती है वहाँ से। तो गाइस अगर आपको समझ नहीं आया वो क्या था तो वो ब्रे वायट का रिटर्न का टीजर और कोई नया गिमिक WWE ने उनके लिए सोचा है तो वो जल्द ही हमें देखने को मिलेगा। अब फटाफट से बात करते हैं हमने बैड पॉइंट्स की, तो यहाँ पे मेरे हिसाब से सबसे बड़ी बेकार बात जो इस शो की थी वो ये थी कि मेन इवेंट को WWE ने चेंज कर दिया। अब पूरी रॉ तक लोग इस चीज़ के लिए यहाँ पे बने हुए थे कि विनर टेक्स ऑल मैच हमें मिलने वाला है, लेकिन एंड मोमेंट में शेमस और सिजारो वहाँ पे आ जाते हैं जिसमें मुझे कोई भी सेंस नहीं दिखी और उसके बाद वो एक टैग टीम मैच बन जाता है। अब ऑब्वियसली यहाँ पे मेरे को लग रहा था कि ये मैच वैसे भी कोई एक विनर हमें नहीं देखने को मिलेगा और टाइटल्स ऑब्वियसली WWE यूनिफाई नहीं करेगी, लेकिन अगर कुछ और इसके बजाय हमें देखने को मिलता तो शायद वो और ज़्यादा बेटर होता। लेकिन जो टैग टीम मैच हुआ उसमें फिर सेथ रॉलिंस और कोफी किंगस्टन की जो टीम थी उसने उस मैच को जीत लिया। उसके बाद सैमी ज़ेन का हमें रिटर्न देखने को मिला, लेकिन मैंने इसको बैड में इसलिए डाला क्योंकि पहली चीज़ तो वो फिन बैलर के साथ उनका मैच हुआ जो कि वो बहुत ही जल्दी हार गए और उसके बाद उन्होंने अपना हील टर्न कर लिया एक बार फिर से। अब इस चीज़ को मैंने बैड पॉइंट में इसलिए डाला है गाइस क्योंकि सैमी ज़ेन का रिटर्न इतनी देर बाद हुआ था। मेरे हिसाब से यहाँ पे WWE उनको कुछ समय तक अगर पहले फेस रखती और उसके बाद उनका हील टर्न होता तो उसका इंपैक्ट थोड़ा ज़्यादा बनता, लेकिन क्राउड को इतना ज़्यादा फर्क नहीं पड़ा उनके हील के प्रोमो से और वो प्रोमो भी मेरे हिसाब से कुछ ज़्यादा खास नहीं था। तो ये मेरे लिए एक थोड़ा सा डिसअपॉइंटिंग चीज़ थी मंडे नाइट रॉ में। और उसके बाद गाइज मेरा जो बैड पॉइंट है वो ये है कि बेकी लिंच की अगली अपोनेंट होने वाली है शायद लेसी एवेंस। अब काफ़ी सारे लोग एक्साइटेड हैं देखने के लिए कि आखिर लेसी एवेंस क्या कर सकती हैं, लेकिन इतने बड़े रेसलमेनिया मैच के बाद अगर बेकी का अपोनेंट लेसी एवेंस होने वाली हैं तो मैं तो उस चीज़ में बिल्कुल भी एक्साइटेड नहीं हूँ। मेरे हिसाब से WWE इस चीज़ को और बेटर कर सकती है, लेकिन क्योंकि नेक्स्ट वीक सुपरस्टार शेकअप है, अभी हमें नहीं पता कि आखिर बेकी लिंच का अगला अपोनेंट या फिर मैच कौन होने वाला है, तो इस चीज़ को हम अभी कुछ ज़्यादा डिस्कस नहीं करेंगे। तो गाइज ये थे मेरे सारे गुड और बैड पॉइंट्स। एक जो और बैड पॉइंट है जो कि ऑब्वियसली सबके लिए काफी बुरा है वो ये है कि डीन एम्ब्रोस अब WWE छोड़कर चले जाएंगे। उनका आखिरी मैच हमें देखने को मिला जहां पे बॉबी लैशली के साथ उनकी एक ब्रॉल हुई और उसके बाद लैशली ने उनको एक टेबल के थ्रू पटक दिया, जिसके बाद रेने यंग आती हैं डीन एम्ब्रोस के लिए और वहां से उनका हमें एक एंड देखने को मिला। और फिर शो के बाद एक सेगमेंट देखने को मिलती है जहां पे डीन एम्ब्रोस, रोमन रेंस और सेथ रॉलिंस एक बार फिर से रीयूनाइट होते हैं। तो उस चीज़ के बारे में कल मैं एक अलग से वीडियो बनाने वाला हूं जिसमें हम डीन एम्ब्रोस के बारे में डिटेल में बात करेंगे। मैं नहीं चाहता इस वीडियो में उस चीज़ को जोड़ना क्योंकि मेरे पास कुछ ऐसी बातें हैं जो मैं बोलना चाहूंगा और आपको बताना चाहूंगा डीन एम्ब्रोस के बारे में। तो गाइस अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है इसे लाइक करें, हमारे चैनल को करें सब्सक्राइब और कल ये वीडियो के लिए जरूर बने रहें। मैं हूं आयुष और आप देख रहे हैं Wrestle India.